कहते हैं कि भगवान विश्नु के सीर्सागर में सीषनाग पर लेटे हुए है और ये सीषनाग पूरे यूनिवर्स को अपने उपर उठाई हुए है महाभारत के अनुसार सीषनाग दुनिया के सभी सापों में सबसे ताकतवर है और इसके बहुत सारे सर है इंडियन माइथोलोजी में ऐसा कहा गया है कि शीषनाग के हजार सर थे जब हम दुनिया के इतिहास और इंशेन माइथोलोजी के बारे में परते है तो हमें ऐसे कई क्रीचर्स का एक्जामपल मिलता है जिनके बहुत सारे सर थे आज की वीडियो में हम आपको ऐसे क्रीचर के बार में बताने वाले है रोमेन माइथोलोजी में लिर्न नाम के एक लेक की बात की गई है जो जमीन के अंदर की दुनिया का इंट्रांस कहा जाता था और इस इंट्रांस की रक्षा करता था लिर्नियन हाइड्रा ये एक वीडि़ी तो लायन की होती थी लेकिन इसका एक सर लायन का और एक बकरी का होता था गरीक माइथोलोजी में सेरी बेरस नाम का एक मोंस्टर डॉप का वी जिकर है जिसके तीन सर थे अभी तक मैंना आपको जिन क्रीचर के बारे में बताया उनके सर आगे की ओर ही होते थे लेकिन एंशियन ग्रीस में एंफिस बेनिया नाम के एक सर्पेंट के होने की बाद भी कही जाती है, जिसकी बॉड़ी के दोनों कॉर्णर पर एक एक सर होता था, यूरोपियन माइथोलोजी में जगा जगा पर इंडियन ड्रैगन नाम के एक क्रीचर का जिकर मिलता है, जिशनाक के आलावा इंडियन माइथोलोजी में वसू की नाक का भी जिकर मिलता है, जिसके हजार सर्थे, भगवान शीव के गले पर आपको जो साब देखने को मिलता है, वो वसू की ही है, उन्हें भगवान शीव की क्रीपा प्राप्त हुई थी, और इसलिए उन्हें उनके गले में अभूशन के रूप में रहने का सोभाग्य मिला, पुरानों में गेंद बरुंदा नाम के एक दो सरवाले बर्ड का जिकर मिलता है, जो असल में विश्नु का अफ्तार था, और कहते हैं कि इस बर्ड में जादुई शक्ती थी, ये आज भी कर्णा टक का ओफिशियल स्टेट एंबलेम है, पुरानों में समुद्र मंथन के दोरान, उच्छे सरवस नाम का एक साथ सरवाला होर्स प्रकट हुआ था, इंडियन माइथोलोजी में इसे सूरिया देव और असुरो के राजा बाली का बहान कहा गया है, आपने अईरावाथाथी का नाम तो जरूर सुना होगा, हिंदू, बुद्ध और जैन रिलिजियन में इसका बहुत ज्यादा इंपोर्टेंस है, थाईलैंड के एंशियन कल्चर में इसे इरावन नाम दिया गया है, और ऐसा बताया जाता है कि इसके तीन या फिर तैतीस सर हुआ करते थे, जब हम चाइनीज और जैपनीज माइथोलोजी पर नजर डालते है, तो इन में आपको धेर सारे माल्टिपेल हेडर क्रीचर्स के बारे में सुनने को मिलता है, ऐसा ही एक जीव था शियंग लिउ, ये नौसर वाले स्नेक मॉंस्टर था, जो अपने जहर से किसी की भी जान ले सकता था, और अपनी साइस के कारण अकसर नदियों का बाहव बदल कर फ्लर्स की वज़े बनता था, एंशियन चाइनीज टेक्स्ट में गुहुनियों और जीवतोँनियों नाम के नौसर वाले बर्ट का भी जिकर मिलता है, कहते हैं कि ये असल में एक बुरी औरत का रूप है, बिल्कुल इंसानों के सर जैसे लगते थे, जैपनीस माइथोलोजी में यामाटा न ओरोची नाम का एक आठ सर और आठ टेल वाला ड्रागेन था, जो इशुमु प्रोविनेंस के ही रीवर के पास रहा करता था, कहते हैं कि ये ड्रागेन बहुत ही खतरनाक था, और आसपास के गावालों को इससे बचे रहने के लिए, हर साल अपनी एक बेटी इसे देनी परती थी, रॉशियन माइथोलोजी में स्लैविक ड्रागन नाम का एक सर्पेंट के बारे में बता जाता है, जो साप और इंसान का एक हाइब्रीड होता था, एंशियन स्लैविक टेक्स्ट में इसे जीमेल गोरिंज भी नाम दिया गया है, इस सर्पेंट के तीन से लेकर दस्तर तक हो सकते थे, ये तो बात हुई माइथोलोजी की, लेकिन क्या साइन्स के अनुसा टू हेड़ेट क्रीचर हो सकता है, और क्या हमारे पास ऐसे क्रीचर का एक्जाम्पेल है? इन दोनों सवालों का जवाब हाँ है, बाइस वरवरी 2007 को नॉर्थ वेस्टन चाइना के जेहुल बायोटा नाम की जगा पर 12.2 करोर साल पुराना एक स्केलिटन मिला था, ये स्केलिटन हाई फेलोसारस लिंगियोनेसिस नाम के एक रिप्टाइल का था, जिसके दो सर थे, ये आज तक की इतिहास में एक से ज्यादा सर वाले जीब का सबसे पुराना एविडेंस था, किसी इंसान या जानवार के दो या दो से ज्यादा सर होने की कंडिशन को हम पॉलिसी फेली कहते है, साइन्टिस्ट के अनुसार ऐसे जीब तब पैदा होते है, जब एक ही जाईगॉट से डिबलोप हुए, दो इंब्रायूज बर्थ प्रोसेस के दोरान फिर से जॉइन हो जाते है, बर्थ के बाद ऐसे जीबों की बॉड़ी तो एक ही होती है, लेकिन उनके सर एक से ज्यादा हो जाते है, वैसे दोस्तों आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताए और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और अपनी दोस्तों के साथ शेर करना मत बूलना और अगर हवी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को अन कर दीजिए क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो हर हफते लाता रहता हूँ तो मिलता हो आपसे एगले वीडियो में और हमेशा की तरह थैंक्स पर वाचिंग